दोस्तो अगर आप लोगों ने ओगी एन कोकरी जिस काट्टून को देखा है तो यह गेम आपको जरूर पसंद आएगी क्योंकि दोस्तो यह गेम उसी के उपर है मैं भी कैसे ट्राइ करने वाला हूं मैंने आज तक इसे नहीं खेला है अब यह भी दूस्तो मैंने इसे अपने प्रेस्टी ओपन सेटिंग रिजूलेशन कम कर देते थोड़ा ताकि जो गेम है वो लेग ना करें ओ भाई साब रिस्टार्ट कर दिया मतलब की जो कोकरेज दे उसने ओगी को फीनिस कर दिया अब कैसा आके बढ़ते हैं और भाई साब काफी तेज हो रहा है रेकिन इसमें सेंसितिव्टि की बात करें गाफी ज़्यादा आप लोग देख सकते हो कि सेंसितिविटी है यहां पर समझ में नहीं यारे गेम को खेलना कैसे क्योंकि कोक्रेजिस के पीछे पढ़ गहें है ओगी जीतने तो कोक्रेजिसंट है बागो भाई बागो बागो भागो वाई आई समझ में नहीं आ रहा है मुझे यार गेम की sensitivity कितनी ज़्यादा वाई इस गेम को खेलू तो खेलू कैसे वह समझ नहीं आ रहा है बंदे को फीनिस कर दिया मेन मेनू में जाते हैं हम लोग कंट्रोल पर देख लेते हैं कि यह से ने चलो ओके रिलोड वेपन विल इस तुप वेपन है मों ओके स्प्रिंट अचलो ठीक है चलो यह देख लिया हम लोगों ने भाई ओके यह रिगन यह रही चलो पिक कर लिया अब यह आओ कि अरे भागने का मुखा नहीं दे रहे बंदे यार मजा नहीं है मुझे इस गेम में अचलो फाइनली फाइनली इसने वही चलाई लेकिन इसमें लेगिंग इस बहुत है इंप्रुमेंट की जरूरे काफी जाद है इसमें कि यह कोखर वह इतने बड़े कमसे हो गये तीन कोखरेज और वह गया लेकिन इसके पास एक मस्ता सी वेपन है वाई वह सब्सक्राइब लेकिन गेम में मतलब की जो सेंसिटिविटी का इसू है जो लेगिंग इसू है उससे अकर सॉल कर दिया जाए मज़ाएगा वैसे ख़लने में और इतने बड़े-बड़े कोक्रेजिस भाई संबालना मुस्किल है चलो गाइस एंड करते हैं मुझे लगा कि कैसी गेम होगी मज सब्सक्राइब करते हैं मुझे लगा कि बहुत ही मजा आएगा लेकिन लेक हो रही थी अपने पीसी के कारण या फिर गेम ही कुछ ऐसी थी समझ में नहीं मुझे आपने ट्राइब किया है कि नहीं कमेंट करके जरूब बता देना